Namaskar Doston, देश के पांच राज्यों के चुनाव परिणाम आ गए हैं, जिनमें से Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan में भाजपा ने पूर्ण बहुमत के साथ जीत हासिल की है, तो Telangana में कांग्रेस ने। अब जब हर राज्य के चुनाव के पत्ते खुल गए हैं तो ऐसे में एक सवाल इस बार के चुनाव के दिग्गजों को लेकर उठ रहा है। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan से लेकर Telangana तक रविवार को आए चुनावी नतीजों ने कई नेताओं के भविष्य की नई रेखा दिखाई है। तो कुछ के लिए ये एक तरीके का डेड एंड जैसी परिस्थिति बन गया है। तमाम राज्यों के टॉप नेता रहे इन लोगों की उम्र 70 के करीब है, यानी कि अगले पांच साल में, मतलब अगले चुनाव तक इनकी उम्र और बढ़ जाएगी। तो फिर अब अगले चुनाव में इनका क्या होगा? इन नेताओं में Rajasthan से Ashok Gehlot और Vasundhara Raje हैं, जबकि Madhya Pradesh में Kamal Nath और Chhattisgarh में Raman Singh के आगे भी ऐसी स्थिति है। वहीं Telangana में KCR के आगे भी यही संकट पैदा हो गया है। इसीलिए ये सवाल अब बार-बार उठ रहा है कि अब इन नेताओं का भविष्य क्या होने वाला है। क्या पार्टी इन्हें कोई नया पद देगी या फिर इनका राजनीतिक करियर कहीं ना कहीं समाप्त होने वाला है। दोस्तों, Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने Kamal Nath को सबसे आगे रखा था। चुनाव प्रचार के पूरे कैंपेन में सबसे आगे, सभी के आगे सिर्फ और सिर्फ Kamal Nath चल रहे थे, लेकिन नतीजा बेहद निराश करने वाला सामने आया। 77 साल के Kamal Nath का आगे का क्या भविष्य होगा ये कहना मुश्किल है। कुछ वक्त पहले उन्हें कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने की चर्चा भी चल रही थी, मगर उन्होंने नकार दिया। ऐसे में अब उनके लिए कांग्रेस में क्या भूमिका होगी? क्या आगे भी कांग्रेस उम्रदराज लोगों के सहारे अपनी नैया पार लगाएगी या फिर अपने खेवैये को ही बदल देगी? साथ में दिग्विजय सिंह की अगर बात की जाए दोस्तों, तो कांग्रेस की तरफ से इस बार ये भी अपनी सीट हार चुके हैं। उनकी उम्र 76 साल के करीब है। ऐसे में उनका आगे का भविष्य क्या होगा? दिग्विजय सिंह कांग्रेस के एक बड़े नेता हैं, आमतौर पर आप सभी जानते हैं, और वो Madhya Pradesh से मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, पर इस चुनाव में उन्हें बड़ा झटका लगा है। दोस्तों, कांग्रेस ने इस बार के चुनाव में पूरी जान झोंक दी थी। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की, पार्टी के अध्यक्ष तक बदल डाले, पर नतीजा क्या निकला वो हम सबने बखूबी देखा है। तो उस कमी को दूर करने के लिए जो इस चुनाव में हासिल ना हो सका, उसके लिए कांग्रेस अब कौन सा कदम उठाएगी? वहीं अगर बात Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी की करें तो वहां से एक नाम बेहद चर्चा में है और वो है Vasundhara Raje का। Rajasthan में इस बार भारतीय जनता पार्टी ने Vasundhara Raje को सीएम फेस घोषित नहीं किया। पिछली बार के चुनाव में Vasundhara Raje के सहारे ही भाजपा ने जीत हासिल की थी, वो यहाँ से पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। कोई भी सीएम फेस, अ, अनाउंस नहीं किया गया था, लेकिन इसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने 115 सीटें जीत ली। इस बीच Rajasthan में सीएम पद को लेकर कई तरीके के नाम चर्चा में आ रहे हैं। ऐसे में Vasundhara Raje के भविष्य को लेकर अब सवाल उठने लगे हैं।
लाजमी है कि अगर 75 साल की उम्र हो चुकी है Vasundhara Raje की तो वो सीएम नहीं बन सकती हैं, तो आगे उनके लिए क्या अवसर पैदा होंगे ये बड़ा सवाल है। साथ में अगर कांग्रेस की बात करें तो Rajasthan में कांग्रेस के नेताओं के लिए भी एक जंग चल रही है। बीते पाँच सालों से Ashok Gehlot ने सचिन पायलट से खफा होकर ही सरकार बनाई थी, फिर चुनाव हुए तो उसका असर भी देखने को मिला, जो कहीं ना कहीं सचिन पायलट के गुर्जर समाज के जो वोटर्स थे, वोट बैंक था उनका, वो शिफ्ट हो गया भारतीय जनता पार्टी की तरफ। लोग सचिन पायलट को एक युवा नेता की तरह, एक युवा मुख्यमंत्री की तरह देखना चाहते थे, लेकिन Ashok Gehlot के आगे उनको जगह नहीं मिल पाई। अब नतीजे सामने आए हैं और Ashok Gehlot सत्ता से बेदखल हो गए हैं। ऐसे में Ashok Gehlot Rajasthan या फिर केंद्र में किस भूमिका में होंगे, ये बड़ा सवाल है। माना जा रहा है कि उनकी सियासी पारी को अब विराम भी लग सकता है। दोस्तों, वहीं Chhattisgarh में भी भाजपा ने बिना किसी सीएम फेस के चुनाव लड़ा था, इसके बाद भी चौंकाने वाले नतीजे आए। तो क्रेडिट पीएम मोदी और केंद्र को ही जाता है। मोदी जी ने खुद अपने चुनाव की जो बागडोर थी अपने हाथों में संभाल रखी थी और उसका फायदा कहीं ना कहीं देखने को मिला इन चार राज्यों के चुनाव में। इस बीच सवाल यह है कि पंद्रह सालों तक सीएम रहे Raman singh का अब क्या होगा? उनका नाम सीएम के लिए चर्चा में है, लेकिन मोदी जिस तरीके का नया प्रोग्राम बना रहे हैं उसे देखते हुए उनकी भूमिका को लेकर कयास भी खूब है। फिलहाल अगर देखा जाए तो Raman singh के लिए ये रास्ता बहुत मुश्किल होने वाला है। वहीं बात अगर Telangana की की जाए तो यहाँ पर kcr पिछले 10 साल बाद सत्ता से बेदखल हुए हैं। इस बार के चुनाव में kcr को खुद अपनी सीट पर हार देखने को मिली, जिसकी वजह से कांग्रेस को जीत हासिल हो गई। उनहत्तर साल के kcr 10 साल तक सीएम रहे हैं और अगली बार के चुनाव में उनकी उम्र चौहत्तर होगी। ऐसे में ये देखना होगा कि आगे की लड़ाई के लिए वो बेटे को तैयार करते हैं या फिर खुद राष्ट्रीय राजनीति के रुख कर बेटे को राज्य में मौका देंगे। आपका इन नेताओं के बारे में क्या ख्याल है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।